उत्तर प्रदेश में नगर निगम के जो चुनाव चल रहे हैं उसमें कई मुद्दे हैं, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा जो इस वक्त है, चाहे सत्ता पक्ष की ओर से हो चाहे विपक्ष की ओर से है, वो है माफिया, वो है Atiq Ahmad, वो है शाइस्ता, वो है Asad. कानून व्यवस्था को लेकर Asad और उसके बाद अतीक और अशरफ के encounter के बाद तमाम मुद्दों को ये छोड़ता हुआ ऊपर आ गया है। खुद मुख्यमंत्री इस मुद्दे को लगातार अपनी रैलियों में उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि माफिया अब किसी को धमका नहीं सकता, गुंडे अब किसी को परेशान नहीं कर सकते। अब इस मामले में एक नया डेवलपमेंट आया है। Prayagraj में अतीक के बेटे Ali, जो इस वक्त नैनी जेल में बंद है, उसके नाम से एक चिट्ठी कई जगह चिपकाई गई है, कई जगह सर्कुलेट की गई है। सिर्फ चिपकाई या सर्कुलेट ही नहीं की गई, बल्कि उसको सोशल मीडिया पर भी वायरल किया गया है। और ये चिट्ठी कई मायनों में अलग है। इस चिट्ठी में एक इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश की गई है। चिट्ठी का जो मजमून है, आप जो पढ़ के देखेंगे तो उससे लगेगा कि इसके पीछे का मकसद क्या है। इस चिट्ठी को जो अली के नाम से छपाई गई है, हो सकता है ये अली ने छपवाई हो, अली ने बताया हो अपने गुरुओं को, अली ने बताया हो अपने समर्थकों को कि इस तरह से मेरे नाम से चिट्ठी छापो, या हो सकता है कि कुछ लोग जो इसके थ्रू राजनीतिक लाभ चाहते हैं उन्होंने ये चिट्ठी छपवाई हो। इसको लेकर इस समय उत्तर प्रदेश पुलिस और उत्तर प्रदेश सरकार जांच कर रही है। लेकिन इस चिट्ठी में लिखा है कि मुसलमानों को एक्चुअली ये पूरी चिट्ठी लिखी गई है कि देखिए हमारे साथ कितनी ज्यादती हो रही है, मेरे भाई का encounter कर दिया गया, मेरे भाई मेरे भाई के बाद मेरे वालिद का और मेरे चचा का भी encounter कर दिया गया, अब मेरी माँ का encounter करने की कोशिश की जा रही है और हम लोगों को भी मारने की कोशिश की जा रही है। और इस पूरे मामले के पीछे जितनी योगी सरकार दोषी है उतनी अखिलेश भी दोषी है, यानी बीजेपी और समाजवादी दोनों को इस चिट्ठी में लपेटा गया है, दोनों पर आरोप लगाया गया है। साथ ही ये भी कहा गया है कि इन दोनों पर भरोसा ना करें, यानी बीजेपी को और समाजवादी पार्टी को वोट ना देने की अपील की गई है कि इन दोनों पार्टी का पूरा पूरा दोष है, इन पर कोई विश्वास नहीं कर सकते, मुसलमानों एक हो जाओ। ये पूरा लब्बो लुबाव इस चिट्ठी का, आप मैं जो चिट्ठी दे रहा हूँ आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं क्या इस चिट्ठी में लिखा है, क्या इसका मंग तत्व है। इस पर उत्तर प्रदेश की पुलिस जांच कर रही है। वहीं डिप्टी सीएम जो है उन्होंने इस पर रिएक्शन दिया है। उनका कहना है कि इस समय जो है प्रदेश में विकास चल रहा है, माफिया राज खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, तो कुछ लोग इस तरह के काम कर रहे हैं। इन तमाम जो चीज़ें हैं, ब्रजेश पाठक ने ये कहा है, इन तमाम जो इस तरह की जो घटना है उस पर उत्तर प्रदेश पुलिस और उत्तर प्रदेश सरकार संज्ञान ले रही है और जांच करवा रही है। लेकिन ये अपने आप में महत्वपूर्ण है कि अतीक के बेटे ने या उसके नाम से जो चिट्ठी आई है इसका कितना इफेक्ट चुनाव पर होगा ये देखना बाकी होगा, क्योंकि इस चिट्ठी में जो समाजवादी पार्टी को भी कहा गया है कि वो भी बराबर की हिस्सेदार है, वो भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। और तमाम मुसलमानों से ये अपील की गई है कि मुसलमानों समाजवादी पार्टी और बीजेपी को वोट ना देना। जाहिर सी बात है, जो जानकार कहते हैं, जो लगता है कि इसके पीछे हो सकता है कि मुसलमानों से कहा गया है कि वो बसपा का समर्थन करें, यानी मायावती का समर्थन करें, क्योंकि बसपा के एक विधायक ने कहा था कि अतीक की पत्नी शाइस्ता अभी भी पार्टी में है जब तक कि वो उस पर आरोप सिद्ध ना हो जाए। तो ये देखना होगा कि मुसलमान क्या बसपा के सपोर्ट में जाते हैं या समाजवादी पार्टी से कन्ना काटते हैं। अब देखना ये तमाम चीज़ें होगा, लेकिन ये चिट्ठी अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसकी जांच भी होगी और जो सच्चाई है वो भी सामने आएगी। आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं ज़रूर बताएं। नमस्कार। इसको वीडियो।